तो Flipkart ने अपना एक और अपडेट यहाँ पर एनरोल किया है जिसका नाम है challenges. बहुत सारे सेलर इसमें कंफ्यूज हो रहे थे तो मुझे लगा इसमें वीडियो मुझे बना लेनी चाहिए। तो आप Flipkart में जब नए ऑनबोर्ड होते हो तो यहाँ पे growth के नीचे होगा आपका एक ऑप्शन challenges. तो देखो, सबसे पहले तो मैं बता दूं भाई, Flipkart बहुत नए नए अपडेट कर रहा है। उन अपडेट्स में बिना वीडियो देखे या फिर बिना नॉलेज लिए एनरोल कभी मत करना, बहुत ज़्यादा लॉस उसमें हो सकता है। तो ये वीडियो ऑब्वियसली ये वाला ऑप्शन अभी बहुत कम सेलर्स को आया होगा। क्या है ये ऑप्शन, ये हम लोग बात करेंगे। क्या है Rising Star, क्या है growth hacker, क्या है सर्च champion, उसके बाद Price Explorer क्या है, business superstar, आपको मतलब ये सब बैचेज हैं Flipkart ने जो नए इंट्रोड्यूस करे हैं। ये क्या चीज़ है, ये कैसे मिलेंगे, इनके कोई फ़ायदे भी हैं या नहीं है, क्यों इनरोल किया है, मेरी इसमें पर्सनल क्या राय है, जल्दी जल्दी मैं आपको बता देता हूँ। Welcome to Rishi commerce, I am Rishi. Channel को सब्सक्राइब बहुत कम सेलर कर रहे हैं, कर लो, और कमेंट में मुझे बता दो कि आपको Flipkart पे कितना टाइम हो गया है, ये आप मुझे ज़रूर बता देना। तो स्पेशली ये वाला जो है ये न्यू सेलर के लिए Flipkart ने एनरोल कर रखा है ताकि वो जब ऑनबोर्ड हों तो जल्दी जल्दी वो बाकी स्टेप्स अपने कंप्लीट कर लें, राइट। तो यहाँ पे आप growth के नीचे challenges का ऑप्शन देखो, इस पर क्लिक करोगे आपको कुछ इस टाइप का पेज खुल के आएगा। उसके बाद यहाँ पे एक्टिव कितने हैं, मतलब कितने challenges आपने अभी एक्सेप्ट करे हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे। कितने challenges आपके लिए अभी हैं जो आप पार्टिसिपेट कर सकते हो वो यहाँ पे आएंगे। कितने आपने कंप्लीट कर दिए, कितने एक्सपायर हो चुके हैं। तो ये जब आप इसको इसमें पार्टिसिपेट करोगे उसके बाद इसमें कुछ डेट फ्रेम देगा, उस डेट तक कर दिया तो कंप्लीटेड है, अदरवाइज एक्सपायर्ड माना जाएगा, राइट। जैसे एग्जांपल के लिए चलिए हम यहाँ पे पहला वाला देख लेते हैं। अभी एक ही ओपन है, पाँच चार ये लॉक्ड है। चार लॉक्ड क्यों है, क्योंकि पहला अगर कंप्लीट होगा उसके बाद ही ये बाकी ओपन होंगे। तो यहाँ पे हम पहले वाले पे व्यू डिटेल्स पे चले जाते हैं। पहला वाला एक्चुअल में है क्या, पहले हम वो देख लेते हैं। इसमें आपको एक सेकेंड, हाँ, इसमें आपको एक बैच मिलेगा। अगर ये चैलेंज आपने एक्सेप्ट किया और कंप्लीट कर लिया तो इसमें आपको एक बैच मिलेगा इस टाइप का स्टार, इस और आप आप बनोगे Rising Star, राइट। और यहाँ पर योर अचीवमेंट में यहाँ पर वो बैच तो होगा, राइट। और वो बैच आपकी विजिबिलिटी प्लस वो आपके टीयरिंग में भी, इम्प्रूवमेंट में भी काम आएगा, ऐसा Flipkart ने बोला है। बाकी अभी let's see कितना इसमें और इम्प्रूवमेंट होता है, क्योंकि कल में ही ये अपडेट आया है तो मुझे लगा आपको इसके बारे में अपडेट में कर दूं, राइट। उसके बाद यहाँ पे जितने भी आप लास्ट छः महीने में रिवॉर्ड जीतोगे, बैच जीतोगे, उतने यहाँ पर शो आपको साइड में हो जाएंगे। यहाँ पे दो चीज़ें शो होंगी, पहला बैच, कौन सा बैच आपने जीता है, जैसे ये Rising Star का बैच है। दूसरा, उस बैच को, बैच तो जीता आपने, उसके अलावा कुछ रिवॉर्ड भी आप जीतोगे, वो रिवॉर्ड भी यहाँ पर शो आपको हो जाएगा, राइट। तो जैसे ये पहला है Rising Star का बैच, इसमें क्या होगा, अगर आपने इसमें पार्टिसिपेट किया और कंप्लीट कर दिया, चार पाँच दिन का यहाँ पे यहाँ पे देखिए टेक्स फोर डेज लिखा हुआ है, तो जनरली चार दिन में ही कंप्लीट करना है आपको, बाकी इसमें टाइम थोड़ा और आपको दे दिया जाएगा, राइट। तो पांच टास्क आपको इसमें कंप्लीट करने हैं। क्या है पांच टास्क वो मैं आपको अभी बताता हूँ।
और जैसे ही आप कंप्लीट करोगे Rising Star बैज आपको मिल जाएगा। और उसके बाद रिवॉर्ड आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे growth सीक्रेट बुक मिलेगी, एक पीडीएफ मेल पे मिलेगी, उसमें आपका growth सीक्रेट मतलब Flipkart में आगे कैसे कैसे बिजनेस को करना है वो आपको बताया जाएगा, राइट। व्यू डिटेल्स अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो यहाँ पे क्या-क्या पांच स्टेप्स आपको कंप्लीट करने हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। पहला स्टेप आपको क्या करना है, अपना बैंक वेरीफाइड करना है, राइट। तो जैसे मैंने बोला ये नए सेलर्स के लिए अभी Flipkart ने एनरोल कर रखा है, जिन्होंने Flipkart पे ऑनबोर्ड किया है एक जून से लेके एक जून के बाद बाद में, राइट। तो ये उनके लिए है। बाकी जो नए सेल पुराने सेलर हैं उनके लिए अलग-अलग challenges Flipkart देगा। तो ये स्पेशली नए सेलर्स को टारगेट करके बनाया जा रहा है ताकि वो फास्ट फास्ट अपना प्रोसेस आगे बढ़ाएं, राइट। तो सबसे पहले बैंक वेरिफिकेशन आपको कंप्लीट करना पड़ेगा, वो तो ऑब्वियसली तुरंत हो जाता है, आपको पता ही है। उसके बाद आपको अपना स्टॉक कम से कम दस लिस्टिंग ऐसी डालनी है जो एक्टिव हो और उसमें स्टॉक हो। उसके बाद आपको एक्सप्रेस फुलफिलमेंट में सात लिस्टिंग डालनी है। ऑब्वियसली आजकल तो सारी एक्सप्रेस ही होती हैं, तो सात लिस्टिंग आपकी एक्टिव एक्सप्रेस में होनी चाहिए। दस एक्टिव लिस्टिंग में आपके कम से कम तीन गुड क्वालिटी इमेजेस होने चाहिए, दस के दस एक्टिव लिस्टिंग में। और लास्ट में एक वीडियो दे रखी है जिसमें how to process your order on Flipkart है, ये वीडियो आपको देखनी है। सिंपल पांच स्टेप है, ये सिंपल पांच स्टेप आप कंप्लीट कर दोगे तो आपको ये वाला Rising Star वाला बैच मिल जाएगा और आपको जिसमें इसमें जो रिवॉर्ड मिलने वाला था वो मिल जाएगा। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक स्टार्ट चैलेंज का और एक चैलेंज डिटेल्स का। तो स्टार्ट चैलेंज पे क्लिक करोगे तो ये उस दिन से उसी टाइम से ये चैलेंज स्टार्ट हो जाएगा, तो आप इसको कर सकते हैं, ज़रूर करिए, मैं तो बोलूँगा नए सेलर हैं आप तो, इसमें कोई घाटा नहीं है, जल्दी जल्दी करेंगे तो वही बेहतर रहता है। अ, बाकी स्टॉक वगैरह जब रेडी हो तभी इसको स्टार्ट करिए, ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। उसके बाद चैलेंज अगर डिटेल की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप चैलेंज की सारी डिटेल देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक लाइन लिखी हुई है, to participate in this program you must fulfil the following, completed onboarding on February, मतलब सॉरी Flipkart पोस्ट, मतलब जून एक के बाद आपने अगर ऑनबोर्डिंग करी हो तभी आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। कौन सा, Rising Star वाले में, राइट। उसके बाद ड्यूरेशन क्या रहेगी वो मैंने बता दिया आपको, टाइम टू टाइम, जैसे इसमें चार दिन लिखा है तो चार से पाँच दिन का आपको टाइम मिलेगा, वो आपको पता चल जाएगा उसके बाद। उसके बाद अगर कोई भी आपने टास्क कंप्लीट करा है और विद इन ट्वेंटी फोर आवर अगर आपको कोई अपडेट, विद इन सिक्स आवर्स अगर आपका स्टेटस अपडेट नहीं हुआ है तो आपको टिकट रेज करना है और उसके बाद आपका सोल्यूशन मिल जाएगा, राइट। विद इन सिक्स आवर यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद और कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो मुझे अलग से यहाँ पे जवाब देने की ज़रूरत पड़ेगी, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके अलावा nothing else, right. अब ये तो था पहला वाला। अब यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है अच्छे ऑर्डर्स मिलने की, ऑब्वियसली इसको करेंगे तो उसके बाद ऑर्डर्स शुरू होंगे, प्रोडक्ट विजिबिलिटी बढ़ेगी, complete, compete with other sellers obviously, और रिवॉर्ड क्या है इसमें ये मैंने आपको बता दिया है। तो ये है पहला जिसमें Rising Star का आपको बैच मिलने वाला है। इसके अलावा जैसे आप इसको कंप्लीट करोगे फिर ये वाला स्टार्ट होगा जिसमें आपको Growth hacker का बैच मिलेगा, फिर ये वाला आएगा, फिर ये वाला, फिर ये वाला। अब इनमें हम रिवॉर्ड देख लेते हैं, कुछ हमारे काम का रिवॉर्ड है क्या इसमें। तो देखिए growth सीक्रेट बुक मिलने वाली है, चलिए ठीक है। इसमें दस percent off on Flipkart paid plans. अब देख रहे हो आप, मतलब Flipkart के जो पेड प्लान होते हैं, जैसे अकाउंट मैनेजमेंट देते हैं, ये इग्नाइट देते हैं नए सेलर को, तो मैं तो टोटली मना करता हूँ आप मत लीजिए ये सर्विसेज। उस पर ये दस परसेंट आपको डिस्काउंट दे रहे हैं, तो थोड़ा बच के, राइट। तो कहीं ना कहीं आप ये challenges कंप्लीट करिए, लेकिन उसके बाद जो इन्होंने बैच दिया है उसके लिए तो वो बैच भी इंजॉय करिए, कोई दिक्कत नहीं, वो आपके प्रोग्रेस के लिए ही है। बट जो ये रिवॉर्ड दे रहे हैं, ये रिवॉर्ड के चक्कर में फंसना नहीं है, बस मैं ये इतना बोलना चाहता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट आप सर्च champion के बैच के लिए कंप्लीट करोगे, इसमें आपको तीन सौ रुपये का एड क्रेडिट मिलेगा, ये बहुत अच्छी बात है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट Price Explorer का बैच आपको मिलेगा, इसमें आपको एक्नॉलेजमेंट सर्टिफिकेट एक मिलेगा, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। उसके बाद अगर business superstar बन गए तो आपको पाँच हज़ार तक का गिफ्ट कार्ड मिल सकता है, लकी ड्रॉ है ये, तो मिल सकता है। तो ये है Flipkart challenges कंसेप्ट, आपको समझ में आ गया होगा। आप अगर पुराने सेलर हैं तो अभी आपके पास ये ऑप्शन नहीं आएगा, बट हो सकता है Flipkart इन फ्यूचर challenges सारे सेलर्स के लिए अवेलेबल कर दे। अभी सिर्फ ये नए सेलर्स के लिए अवेलेबल हो रखा है। मुझे लगता है कि नए सेलर को ये चैलेंज दे दिया तो पुराने सेलर को भी कुछ challenges दे के उसमें सेलर पार्टिसिपेट करे और उसके हिसाब से उसको रिवॉर्ड वगैरह कुछ मिले, ये कर सकते हैं, राइट। तो ये सेम है challenges, जैसा आपका रिवॉर्ड आया था उसी के तरीके से ही ये एक नई चीज़ मुझे लग रही है। आपका इस पर क्या ओपिनियन है आप मुझे बता दो, कोई और डाउट है इसमें वो मुझे बता दो, और जो नए आने वाले हैं Flipkart पे स्पेशली उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर। आई होप वीडियो समझ में आई होगी। Till then thank you very much, keep selling on.